और इतना परिशान हुए नरेन मोदी जी इतने भटक गए वो अपने ही दोस्तों पर आरोप लगा दिया कि ये टेम्पो भर भर के पैसे बेशते हैं जहरां जी और मैं रोज सुवे सुवे एएसी सी के बाहर आके देखते थे कोई टेम्पो आये कोई टेम्पो आया ही नहीं एक वो टेम्पो निकलते थे अड्रेस कहीं और का दिये दिया था उनको वहां चले जाते थे एक टेम्पो नहीं आया होता तो आपको और ज्यादा हम विग्यापन्दे थे बता रहा हूं आपको और इतना वो भठके कि अभी तक तो भगवानों की आपस में लड़ाई कराते थे जो हमारे बुजर्ग नेता जो रहे नहीं अब नहरू जी की लड़ाई पटेल से करा दी थी अब रवीवार की लड़ाई शुक्रवार से करा दी जाते जाते कियों है इसाइयों का यह प्रभाव है अरे प्रधामंत्री जी दस साल हो गए आपको यह मुद्दें आपके पास कि रवीवार को छुट्टी होनी ची है नहीं होनी ची वो जब बोल रहे थे उस दिन सोमवार था उससे एक दिन पहले छुटी ली थी उन्होंने प्रचार नहीं किया था जैराम जी ने ट्वीट किया था कि आज प्रचार नहीं कर रहे तो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि कैसे उनका प्रचार भटक गया और कैसे डिरेल हो गया जिसको इंग्लिश में कहते हैं जाते जाते उन्होंने एक और बात ज्यान की कर दी ज्यान के तो वो सागर है एंटायर पोलिटिकल साइंस है बोले कि बापू को कोई जानता ही नहीं था पिक्चर बनी तब से जानते थे मोदी जी आप पर सो पिक्चरें बन जाएं ना आपको लोग भूल जाएंगे यह आप लिख कर ले लिजे आपको पिक्चरें भी अब नहीं बचा पाएंगे जो लेगेसी है जो आप विरासत छोड़कर जा रहे है इस लोग तंतर के लिए उसको लोग भूलाने की कोशिश करेंगे आने वाली पीडियां भूलने की कोशिश करेंगी यह स्थिती है जर्मनी में एक शासक था उसको लोग भूलाते है आप जर्मनी में जाईए उसका नाम ले लीजिए वो बड़ी उनका चेहरे का हावभा बदल जाते हैं उनको शरम आ जाती है यही हालत इस देश में नरेंदर मोदी जी की होने वाली है विश्व में नरेंदर मोदी जी की होने वाली आने वाले चार जून को हम फिर आपसे मिलेंगे और पूरे in all humility हम आपको कह रहे हैं बिनम्रता के साथ कह रहे हैं आप लोगों ने बहुत गर्मी में जेला बहुत महनत की बहुत पसीना भाया आपकी भी महनत कामियाब होगी लोकतंत्र जीतेगा इंडिया गटबंधन की सरका कार बनेगी बहुत बहुत धन्यक्त